प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः विज्ञान विषय में अध्याय बारह विद्युत तथा परिपथ के कुछ महत्वपूर्ण MCQ करने वाले हैं। तो वीडियो लेक्चर शुरू करने से पहले जो बच्चे चैनल पर नए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। शुरू करते हैं हम आज की क्लास का पहला प्रश्न। पहले प्रश्न में है, विद्युत किसको प्रकाशित करती है? घरों को, सड़कों को, दफ्तरों, फैक्ट्रियों को, उपरोक्त सभी को। तो प्यारे बच्चों, घरों के अंदर भी रोशनी करने के लिए हम विद्युत का इस्तेमाल करते हैं, सड़कों पर भी रोशनी करने के लिए विद्युत का इस्तेमाल करते हैं, दफ्तरों फैक्ट्रियों में भी विद्युत का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आगे चलते हैं नेक्स्ट, टॉर्च को विद्युत कहाँ से मिलती है? तो आपके सामने यहाँ पर एक चित्र दिखाया हुआ है, तो आप देख सकते हैं कि किसका है ये, विद्युत सेल का। तो टॉर्च को कहाँ से मिलती है? विद्युत सेल से विद्युत मिलती है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। आगे है, बल्ब दीप्त कैसे होता है? बल्ब दीप्त कैसे होता है? तो यहाँ आप इस चित्र में देख सकते हैं, जो चित्र आपके सामने यहाँ बना हुआ है, ये वाला, ये वाला, इसमें क्या है, विद्युत बल्ब दीप्त कैसे होता है? तो परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, जब इस परिपथ में से बिजली बहेगी ऐसे तो ये बल्ब जलेगा। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। आगे चलते हैं नेक्स्ट, सूरज छिपने के बाद रोशनी कहाँ से मिलती है? तो प्यारे बच्चों, विद्युत से रोशनी मिलती है। यानी हम क्या करते हैं, बल्ब को जलाते हैं तो किससे जलता है? विद्युत से। आगे है, विद्युत की कई स्थानों पर अनुपलब्धता होने पर किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो देख सकते हो आप, जहाँ पर बिजली चली जाती है तो हम क्या करते हैं, किसका प्रयोग करते हैं? टॉर्च का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। आगे है, विद्युत सेल को कितने ढंगों से जोड़ सकते हैं? तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर ये तरीका भी सही है। और देखो, विद्युत सेल को कितने ढंगों से जोड़ सकते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लेकिन इनमें से दो ढंग ऐसे हैं जिसमें बल्ब जल रहा है और चारों में नहीं जल रहा, तो मतलब चार गलत हैं और दो जो हैं वो सही है। अगर इसने ढंगों की पूछे तो छः आएगा और सही तरीके पूछे तो कितना आएगा, दो आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट में बल्ब का कौन सा भाग दीप्त होता है? तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हो बल्ब में ये जो तंतु होता है टंगस्टन धातु का बना हुआ ये जलता है, तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा, कै तंतु। आगे है, बिजली हमें कहाँ से प्राप्त होती है? तो प्यारे बच्चों बिजली हमारे घर पर जो आती है वो कहाँ से आती है? विद्युत घर से आती है, तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। आगे है, पेचकर और पेचकस और प्लास आदि के हत्थों पर प्लाए, पेचकस और प्लास आदि के हत्थों पर प्राय प्लास्टिक या रबड़ के आवरण क्यों चढ़े होते हैं? क्योंकि प्लास्टिक और रबड़ विद्युत के सुचालक हैं, क्योंकि प्लास्टिक व रबड़ विद्युत के कुचालक हैं। ये सही होगा क्योंकि विद्युत के कुचालक हैं, जिससे हमें झटका नहीं लगता, आघात नहीं लगता, इसलिए प्लास्टिक के आवरण चढ़ाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर दो इसका सही है। आगे चलते हैं, स्विच क्या है? तो स्विच एक ऐसी युक्ति है जो परिपथ को जोड़ने और तोड़ने का काम करती है। आप चित्र में देख सकते हो स्विच है, तो स्विच एक सरल युक्ति है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। विद्युत रोधक किसे कहते हैं? विद्युत रोधक किसे कहते हैं? जिन पदार्थों में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती उन्हें विद्युत रोधक या विद्युत रोधी पदार्थ कहते हैं। ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। आगे है, मनुष्य शरीर विद्युत चालक है या रोधक? तो प्यारे बच्चों मनुष्य का जो शरीर है, हमारा जो शरीर है वो विद्युत का सुचालक है यानी चालक है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। विद्युत रोधी कौन से होते हैं? तो प्यारे बच्चों जिनके अंदर से विद्युत धारा नहीं गुजर सकती, प्लास्टिक विद्युत रोधी है, वायु है, रबड़ है, तो उपरोक्त सभी इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। विद्युत चालक किसे कहते हैं? तो प्यारे बच्चों जिन पदार्थों से विद्युत धारा प्रवाहित होती है, गुजर जाती है, जिन पदार्थों विद्युत धारा प्रवाहित होती है, ऑप्शन नंबर एक ही इसका सही है। आगे चलते हैं, फ्यूज किसे कहते हैं? तो प्यारे बच्चों आपने इस तरह का घर में देखा होगा, बल्ब के तंतु का खंडित होना, टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का परिपथ टूटना, टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का प्रवाहित न होना। तो ये फ्यूज जो है, बल्ब के तंतु का खंडित होना तो फ्यूज होता है बल्ब। टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का परिपथ टूटना, इसमें भी फ्यूज होता है। टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का प्रवाहित होना, ये भी फ्यूज होना है। तो उपरोक्त सभी में क्या है? फ्यूज है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही है। विद्युत धारा की दिशा विद्युत सेल में कैसे होती है? तो प्यारे बच्चों वो होती है प्लस से माइनस की ओर। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा प्लस, यानी धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल की ओर। आगे बंद परिप-, विद्युत परिपथ में विद्युत कैसे प्रवाहित होती है? बंद विद्युत परिपथ में विद्युत कैसे प्रवाहित होती है? तो एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल की ओर, किससे? प्लस से माइनस की ओर। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा।
आगे विद्युत चालक कौन कौन सी धातुएँ होती हैं? तांबा भी विद्युत की सुचालक है, एल्युमिनियम भी, लोहा भी, तो सारी उपरोक्त सभी चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, निम्न में से क्या गलत है? लोहा विद्युत रोधक है, चांदी विद्युत चालक है सही है, तांबा विद्युत चालक है सही है, उपरोक्त सभी तो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर ये लोहा विद्युत रोधक लिखा हुआ है, गलत लिखा हुआ है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा यंत्र विद्युत यंत्र नहीं है? गैस बर्नर, मिक्सी, टीवी। तो मिक्सी और टीवी तो विद्युत यंत्र है, गैस बर्नर नहीं है, गैस से चलता है। आगे है, दो या दो से ज़्यादा सेलों की लड़ी को क्या कहा जाता है? तो दो या दो सेल ज़्यादा सेलों की लड़ी को हम बैटरी कहते हैं। क्या कहते हैं? बैटरी। ऑप्शन नंबर दो इसका सही है। आगे है, स्विच प्लग किन पदार्थों से बनाए जाते हैं? तो स्विच या प्लग जो होता है वो प्लास्टिक और रबड़ से बनाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा, प्लास्टिक और रबड़ दोनों आएँगे। आगे चलते हैं, फिलामेंट किस चीज़ का बना होता है? तो मैं पहले भी बता चुका हूँ, बल्ब वाले में टंगस्टन धातु का बना होता है तंतु। ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। निम्न में से क्या सत्य है? रबड़ विद्युत की चालक है, चांदी विद्युत की रोधक है, एल्युमिनियम विद्युत की चालक है, कोई भी नहीं। तो यहाँ पर एक बात सही दे रखी है, एल्युमिनियम विद्युत की चालक है, तो ये इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, कौन सी युक्ति द्वारा विद्युत चालू या बंद की जा सकती है? तो आपको पता है स्विच द्वारा हम किसी युक्ति को बंद या चालू कर सकते हैं, चित्र में दिखाया हुआ भी है। आगे है, निम्न में से कौन सी धातु विद्युत चालक नहीं है? लोहा है, मरकरी, एल्युमिनियम, चांदी। तो यहाँ पर मरकरी नहीं है, लोहा, एल्युमिनियम और चांदी तो है विद्युत की सुचालक। आगे है, विद्युत तार बनाने में कौन सी धातु प्रयोग में लाई जाती है? तो प्यारे बच्चों तांबे की और एल्युमिनियम दोनों की प्रयोग लाते हैं हम, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, विद्युत खंभों पर लगे चेतावनी किसके संकेत में होता है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पर किसके संकेत में, खोपड़ी। तो मानव खोपड़ी और अन्य दो हाथ पैर की क्रॉस करती हड्डियों के रूप में होती है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही हो जाएगा। आप इस चित्र में देख भी सकते हो। कौन सी वस्तु विद्युत चालक नहीं है? पेंसिल का सिक्का विद्युत का सुचालक है, कॉर्क नहीं है, सेफ्टी पिन भी है, स्टील का चम्मच भी है, तो नहीं पूछा है, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। आगे निम्न में से विद्युत चालक पदार्थों के उदाहरण कौन कौन से हैं? तो चांदी, तांबा, एल्युमिनियम तीनों धातुएँ हैं यहाँ पर, पहले में तीनों धातुएँ, तो यही ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। चांदी, सूखी लकड़ी, पत्थर, तो सूखी लकड़ी और पत्थर ये दो नहीं है, एक तो है। यहाँ पर सूखी लकड़ी, पत्थर, प्लास्टिक तीनों ही नहीं है। चांदी, आसुत जल, तांबा, तो यहाँ पर आसुत जल में नहीं है, तो तीनों किसमें है सही, एक नंबर ऑप्शन में सही है। आगे है, खोपड़ी का चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? तो ये खतरे का संकेत है, ऑप्शन नंबर चार इसका सही है।
संयोजक तार किसकी बनी होती है? तो प्यारे बच्चों, संयोजक तार जो होती है वो तांबे की बनी होती है, न कि कार्बन की, न लोहे की, न प्लास्टिक की, तो तांबे की बनी होती है। आप चित्र में भी देख सकते हैं। सेल किसे कहते हैं? तो बैटरी को, टॉर्च को, रासायनिक पदार्थ से विद्युत उत्पन्न करने वाली युक्ति को क्या कहा जाता है? सेल कहा जाता है। परिभाषा याद रखेंगे, रासायनिक पदार्थ से विद्युत उत्पन्न करने वाली युक्ति को सेल कहा जाता है। ये सेल है। आगे चलते हैं नेक्स्ट, विद्युत का उपयोग किसमें किया जा सकता है? विद्युत का उपयोग किसमें? कुएँ से पानी बाहर निकालने में, बल्ब को प्रकाशमान करने के लिए, घंटी बजाने के लिए, सभी कामों में कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही है। विद्युत बल्ब में तंतु किसके बीच लगा होता है? तो दो मोटे तारों के बीच ऐसे तंतु लगा होता है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा, मोटे तारों के बीच। कौन सी वस्तु विद्युत चालक है? तो प्यारे बच्चों, कांच की छड़, प्लास्टिक का स्केल, सिलाई मशीन की सुई, थर्मोकोल। तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये धातु की बनी हुई है, तो ये है सिलाई मशीन की सुई। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। आगे है, वायु विद्युत का खाली स्थान है, तो वायु विद्युत का रोधक है, वायु के अंदर से बिजली नहीं गुजर सकती, बहुत कम मात्रा में गुजर सकती है, तो रोधक आएगा, आप याद रखेंगे। तो प्यारे बच्चों, ये थे अध्याय बारह विद्युत तथा परिपथ कक्षा छः विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण MCQ। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं करका सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, अपने साथियों को शेयर कर दें, ताकि आपको अपने विषय की ये वीडियोस मिलती रहें। धन्यवाद।